उम्शांती, 31 जन्वरी 77 अव्यक्तवानी भव्तों को सर्व प्राप्ती कराने का आधार है इच्छा मात्रम अविद्या की स्थिती साक्षात बाप समान सदा साक्षात कार्मूरत सर्व आत्माउं की कामनाउं को संपन्न करने वाले सदा अपने भाग्य के गुन्गान करने वाले दाता के समान सदा देने वाले महादानी, वरदानी, आत्माउं प्रती, बाबा बोले अपने को हैस्ट अथोरिटी उचे ते उची हस्ती समझते हो अपनी प्यूरिटी की परस्नालेटी को जानते हो अपनी अविनाशी प्रोपर्टी को बाप द्वारा प्राप्तकर संपन्न अनुभव करते हो इस पुरानी दुनिया में अल्पकाल के हद की पड़ाई और हद के पोजिशन की अथोरिटी समझते है उनके आगे आप सभी की अल्माइटी ओथोरिटी बेहद की और अविनाशी है ऐसी ओथोरिटी में सदा रहते हुए हर कर्म करते हो बाप दादा हर बच्चे को बेहद का मालिक बनाता है बेहद की मालिक पन में बेहद की खुशी रहती है अपनी खुशी के खजाने को जानते हो बाप बच्चों के भाग्य की रेखाए देखते हुए हर्शीत होते है की स्रेष्ट भाग्य बनाने वाले कोटों में कोई-कोई आत्माई है बाप बच्चों को देख जादा हर्शीत होते है या बच्चे अपनी भाग्य को देख जादा हर्शीत होते है कोन जादा हर्शीत होते है आप ऐसी स्रेष्ट आत्माई हो जो आपके हर कर्म चरीत्र के रूप में गाए जाते हैं हर चरीत्र की अभी तक भी पूजा होती रहती है अभी तक भी भक्त लोग आप दर्शनिय मूर्थियों का एक सेकिन दर्शन करने के लिए तड़क रहे है ऐसे भक्तों की तड़क अनुभो करते हो भक्तों को प्रसन करने के लिए दिल में रहिम और कल्यान की शुब भावना उत्पन्न होती है भक्तों को प्रसन करने का साधन कोण सा है उसको जानते हो भक्तों को आप देवताओ द्वारा क्या प्राप्त होने की इच्छा है इसको जानते होना भक्तों की सर्वप्राप्ति करने का आधार भक्तों की भावना है भक्तों को सर्वप्राप्ति कराने का आधार आपकी इच्छा मात्रम अविद्या की स्थिती है जब स्वयम इच्छा मात्रम अविद्या हो जाते हो तब ही अन्य आत्माउं की सर्व इच्छाए पूर्ण कर सकते हो इच्छा मात्रम अविद्या अर्थात संपुर्ण शक्तिशाली विजुरूप स्थिती जब तक मास्टर विजुरुप नहीं बनते, बीच के बिना पत्तों को कुछ प्राप्ति नहीं हो सकती अनिक भक्ता आत्माय रुपी पत्ते जो सूख गए है, मुर्चा गए है, उनको फिर से अपनी विजुरुप स्तिती द्वारा शक्तियों का दान दो जैसे जड़चित्रों के दर्शन पर भक्तों की क्यू लग जाती है, वैसे आपको चैतन्य में भी अपनी भक्तों की क्यू अनवो होती है क्या अभी तक भी भक्तों के पुकार के गीत सुनना अच्छा लगता है बाब दादा जब विश्व का सेर करते है तो भक्तों का भटकना पुकारना देखते और सुनते है तो तरस आता है आप कहेंगे कि बाब दादा ही साक्षातकार करा दे और भक्तों की इच्छा पूर्ण कर दे ऐसे सोचते हो लेकिन ड्रामा में नाम बच्चों का, काम बाब का है तो बच्चों को निमित्त बनना ही पड़ता है विश्व के मालिक बच्चे बनेंगे या बाब बनेगा प्रजा आपकी बनेगी या बाब की बनेगी तो जो पुझ्य होते है उनकी प्रजा बनती है उनके ही फिर बाद में भक्त बनते है तो अपनी प्रजा को या अपने भक्तों को अभी निमित्त बन, शांती और शक्ती का परधान दो। जैसे बाप बच्चों के आगे प्रत्यक्ष हुए, वैसे अब आप इष्ट देव भी अपने भक्तों के आगे प्रत्यक्ष होुँ। देवता वदेवी अर्थात देने वाले, तो विधाता के बच्चे विधाता बनू। अपने लाइट का क्राउन दिखाई देता है, रत्न जडित ताज, इस लाइट के ताज के आगे कोई बड़ी बात नहीं लगेगी, जितना जितना संकल्प, बोल और कर्म में प्यूरिटी को धारण करते जाते हैं, उतना यह लाइट का क्राउन स्पष्ट होता जाता है। बाप दादा भी सभी बच्चों के नमबर वार करों देखते हैं, जैसे भविषय में राज्य के ताज भी नमबर वार होंगे, वैसे यहां भी नमबर वार है, तो अपने नमबर जानते हो, छोटा ताज है या बड़ा ताज, ताज है तो सभी के उपर, जब से बाप के बच्चे बने, पवित्रता की प्रतिग्या की, तो रीटन में ताज प्राप्त हो ही जाता है। सुनाया थाना, अल्माइटी उथोरिटी के बच्चे बनने से अर्थात अलव की चन्म होते ही, ताज, तक्त और तिलक जन्मसिद्ध अधिकार के रूप में प्राप्त होता है। ऐसे अपने भाग्य के चमकते हुए सितारों को देखते हो। अगर सदा अपने भाग्य और भाग्य विधाता के गुन गाते रहो, तो सदा गुन संपन्न बन ही जाएंगे। अपनी कमजोरियों के गुन नहीं गाओ, भाग्य के गुन गाते रहो, प्रश्न से पार हो, प्रसन चित्र हो, जब तक खुद के प्रती, कोई न कोई प्रश्न है, कैसे करे, क्या करे, तब तक दूसरों को प्रसन नहीं कर सकेंगे। समझा, अब अपना नहीं सोचो, भक्तों का जादा सोचो, अब तक लेना चाहिए नहीं सोचो, लेकिन देना सोचो, कोई भी इच्छाए अपने प्रती न रखो, लेकिन अन्य आत्माओं की इच्छाए पूर्ण करनी का सोचो, तो स्वयम स्वतही संपन्न बन जाएंगे। अच्छा, ऐसे साक्षात, बापसमान सदा साक्षातकार मूरत, सर्व आत्माओं की कामनाओं को संपन्न करने वाले, सदा हाइस्ट, अथोरिटी की स्थित में स्थित, प्यूरिटी के पर्सनालिटी में रहने वाले, सदा अपने भाग्य के गुन्गान करने वाले, दाता के समान सदा देने वाले महादानी सर्व वर्दानों से संपन्न वर्दानी ऐसे महानात्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते ओम शंती